तो कैसे है आप लोग Redmi Note 13 series का तो बात ही कोजा लगे इस Note 13 series में Redmi तो बहुत ही अच्छा काम कर रहा है इस series का जो mobile है उसमें तो भर भर के बहुत ही अच्छा अच्छा features और प्रोसेसर का यूज़ किया है और उसके वीडियो back to back हमारे चैनल में आपको देखने को मिल जाएगा तो आज हम इस वीडियो में Redmi Note 13 5G mobile के बारे में discuss करेंगे इस mobile में आपको बहुत ही low budget में 100 megapixel का dual camera देखने को मिलेगा उसके साथ साथ 6NM architecture में build हुआ प्रोसेसर मिलेगा और AMOLED punch hole display भी देखने को मिलेगा तो और क्या-क्या धमाकेदर अच्छा-च्छा features आपको इस mobile में मिल रहा है जानने के लिए यह वीडियो आपको पूरा देखना पड़ेगा तो hello friends, मैं Shushmita Aura आप देख रहे हैं Shushmita Take Reviews channel तो पहले ही हम जान लेते हैं के इस mobile में आपको display कैसा मिल रहा है इस mobile में आपको 6.67 inch full HD plus AMOLED punch hole display देखने को मिलेगा इस display के refresh rate है 120 Hz और इसका brightness है 1000 nits यानि इस display में आपको बहुत ही अच्छा color quality देखने को भी लेगा और इसके अलावा indoor situation के साथ-साथ outdoor situation में भी इस mobile के visibility बहुत ही शांदार होने वाला है तो इस display के साथ आपको एक बहुत ही अच्छा viewing experience होने वाला है इस display के protection के लिए आपको Corning Gorilla Glass 5 का protection देखने को मिल जाएगा इसके अलावा इस mobile में आपको IP54 splash proofs design देखने को मिल जाएगा और इस mobile के back panel plastic material से बना हुआ है वजन के बार में अगर बात करें तो इस mobile के वजन है 174 ग्राम के आसपास और इसका thickness है 7.6 mm इस mobile में आपको Android 13 operating system MIUI 14 user interface के साथ देखने को मिल जाएगा बैटरी के बार में अगर बात करें तो इस mobile में आपको 5000 mH का battery 33 watt fast charger के साथ देखने को मिल जाएगा इसके अलावा type C charging port, 3.5 mm headphone port और एक mono speaker भी देखने को मिल जाएगा security के बार में अगर बात करें तो इस mobile में आपको side mounted fingerprint scanner और face unlock की security system देखने को मिलेगा ये mobile तीन color variant में market में launch हुआ है time blue, midnight dark और stars and white तो आपको कौन सा color पसंद आए? comment करके जरूर बताना आप video देखते हैं पर comment नहीं करते rare camera के अगर बात करें तो इस mobile में आपको 100 megapixel का dual camera देखने को मिलेगा इसका जो primary lens है वो है 100 megapixel का और इसका aperture है f1.7 और एक 2 megapixel का macro lens देखने को मिल जाएगा इस camera के साथ आप 30fps में 1080p quality के video shoot कर सकते हैं इस mobile के front में आपको 16 megapixel का selfie camera देखने को मिल जाएगा connectivity के अगर बात करें तो इस mobile में आपको 5G, dual band wifi, bluetooth 5.3, dual 4G quality और IR blaster के अभी support देखने को मिल जाएगा प्रोसेसर के बारे में अगर बात करें तो इस mobile में आपको Mediatek Diamond City 6080 प्रोसेसर देखने को मिलेगा यह एक 6NM OctaCore processor है और इसका maximum clock speed है 2.4 GHz इसमें Mali G57 GPU का use किया गया है इस mobile में AMOLED display दिया हुआ है उसके साथ-साथ 5000 image का बैटरी भी मिल रहा है और 6NM architecture में बिल्ड हुआ एक processor भी मिल रहा है यानि बैटरी बेका बहुत ही अच्छा होने वाला है और इस mobile के साथ आप बहुत ही अच्छी तरीके से gaming भी कर पाऊगे और multitasking भी इस mobile के साथ आप बहुत ही अच्छा कर पाऊगे और regular day use का जो काम है वो भी बहुत ही ठीक ठाक इस mobile के साथ आप कर सकते हैं यह mobile चार storage variant में market में launch हुआ है 6GB 128GB, 8GB 128GB, 8GB 256GB और 12GB 256GB इसका RAM टाइप है LPDDR4X और इसका storage टाइप है UFS 2.2 इस में up to 8GB expandable memory देखने को मिल जाएगा इस mobile में hybrid SIM slot देखने को मिल जाएगा यह mobile फिलाल तो चाइना में launch हुआ है और इसका market price है 1099 युवन जिसको इंडियन रुपीस में convert किया जाए तो एप्रोक्स 13,000 इंडियन रुपीस हो रहा है तो इतने कम budget में आपको इस mobile में 6NM का processor मिल रहा है उसके साथ-साथ 100MP का dual camera देखने को मिल रहा है और AMOLED display देखने को मिल रहा है तो मेरे हिसाब से यह mobile एक budget friendly mobile है तो आपको कैसा लगा यह mobile? कोमेंट करके जरूर बताना और हाँ वीडियो अगर अच्छे लगे तो एक लाइक जरूर करके जाना और ऐसे ही mobile से लेलेटेड वीडियो देखने के लिए मेरे जैनल को सब्सक्राइब करके जाना